हलो दोस्तों नमस्कार स्वागत आपका DS गुरुजी मैं मैंने हमेसा आपसे कहा है जब भी RAS और स्विल सबिसेच के एक्जाम होते हैं उन्में इस्तती के आधार पर प्रश्ण पूचे जाते हैं साई वो इंट्रीव का प्रश्ण हो या वो लिकित का प्रश्ण हो तो ऐसा एक प्रश्ण मेरे हाथ में लगा तो मैंने उसको देखा और उन्हींसा देख के सोचा क्यूँ या प्रश्ण आप से पूचा जाए, प्टबिक डोमें में बेसे लाया जाए इकद काठी में वह बिलकुल सामाने बालकों की तरह दिखता है परंतु पढ़ने लिखने में अपने कच्छा के अने बालकों से बहुत पीछे है इसके कारण उसका विद्याले जाना लगभग बंध हो चुका है कई बार वह दिए गए साब्दिक निर्देसो को भी नहीं समझ पाता है वह अपना लंज भी खुद नहीं कर पाता और वह जो भी बोलता है वह एक या दो सब्दों या इसाराओं में जैसे कुछ चाहिए तो दो या सिर्फ इसारे करता है उसके इस पिछड़पन का उसके साथ ही मजाक उड़ाते हैं और उसे मनरंजन का एक सादन समझते हैं महले के लोग अपने बच्चों को राजू से दूर रखते हैं उन्हें डर लगता है कि राजू की बिमारी उनके बच्चों को न लग जाए उसके माता पिता बड़े चिंतित हैं क्या करें ऐसे में उन्हें गाउं के कुछ लोगों ने सलाह दी कि एक बार बच्चे को किसी तांत्रिक से जाड़ फूंग करा देते क्योंकि ये बच्चे पर बुरी आत्माओं का प्रभाव हो सकता है कुछ और लोगों का मत है कि नहीं ये तो वस्तुता माबाप के पिछले जन्म के कर्मों का फल है ये तो इन्हें भुगत नहीं पड़ेगा एक मित्र ने राजू के पापा को सलाह दी है कि किसी अच्छे डॉक्टर को वो जानते हैं जिसकी दवाई से कई ऐसे लोग ठीप हो गए है राजू के माता पिता बहुत तनाव में है आखिर क्या किया जाए इतने में गाउं के एक सिक्छक आकर बताते हैं कि इसे विशेश विद्याले या गाउं की विद्याले में भेजो जिस पर सभी आने लोग हसने लगे कि गुरू जी क्या आप इस पागल को पढ़ाएंगे आप राजू के माता पिता को क्या सलाह देना चाहेंगे आप पुरू थाइंगे झाल टो जो और भाए है